ये खबर आ रही है यूपी के काजगंज से जहां तेज रफ़तार बस ने टेंपो को जोरदा टकर मार दी है सवारियों से भरे टेंपो में बैठे तीन लोग गंभीर रूप से घायल हो गए है एक खबर आ रही है यूपी के काजगन से जा हाथसे में एक तीन वर्षिय मासूम बच्चे ने अपनी जान खो दी है खड़े टेंपो में चालक जब सवारी भर रहा था तब या कर बस ने सवारी को टकर मार दी हाथसे की सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुँची और फिलाल लोगों को पुलिस ने अस्पताल में भरती करा दिया है डॉक्टरों ने घायलों की हालत बहुत ही गंबीर बताई है और उन सबी को जिला अस्पताल रेफर कर दिया है मौतक मासूम बच्चे के परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है ये खबर आ रही है यूपी के कासगंज से जहां सवारियों से बड़े टंपू को एक तेज रफतार बस ने टकर मार दी है एक तीन वर्षिय बच्चे की जान चली गई है और तीन लोग गंबीर रूप से घायल बताई जा रही है पुलिस ने फिलाल अपने कबजे में बस को ले लिया है और सोरो कसबे में कासगंज रोट पर सित वर्मू मूर्ती चोराहे का पूरा मामला बताई जा रहा है